Hello friends, Seema boutique YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। इसमें हम जो नायरा स्टाइल कुर्ती है इसकी cutting और stitching बताएंगे। ये आजकल बहुत ट्रेंड में है, आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए, ऐसे कपड़े को डबल फोल्ड कर लेना है और जो हमारा मेजरमेंट है मैंने यहाँ लिख दिया है। फिर इसको ऐसे फोर फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ से हम अपनी चोली का निशान लगाएंगे पंद्रह इंच पर। यहाँ से ये साढ़े दस इंच है। यहाँ से हम तीरा लेंगे छः इंच और यहाँ से हम सात इंच पर निशान लगाएंगे, एक इंच एक्स्ट्रा। यहाँ से हमारी चेस्ट तैंतीस इंच है तो हम सवा आठ इंच पर निशान लगा रहे हैं और दो इंच एक्स्ट्रा। कमर हमारी अट्ठाईस इंच है तो हम यहाँ से सात इंच पर निशान लगाएंगे और फिर उसका भी दो इंच एक्स्ट्रा। फिर इसे ऐसे मिला देंगे। अब हम इसे cutting कर लेंगे। यहाँ पर हम हल्की राउंड शेप देंगे। ये हमारा बैक वाला पार्ट के हिसाब से रहेगा। तो देखिए, दोनों पार्ट हमारे बैक वाले पार्ट की तरह कट गए हैं। अब हमें जो फ्रंट वाला पार्ट है उसकी छटाई करनी है। ये वाला पार्ट हमारा फ्रंट वाला रहेगा तो हम यहाँ पर एक इंच पर निशान लगाकर इसको ऐसे गोलाई देंगे और यहाँ से हम आधा इंच पर निशान लगाएंगे और इसको ऐसे मिला देंगे। अब इन्हें cutting कर लेंगे। तो देखिए, ये हमारे फ्रंट वाले पार्ट की छटाई हो गई है। अब हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से तीस इंच पर निशान लगाएंगे। ऐसे दोनों पार्ट को फोल्ड करके हमने तीस इंच की cutting कर लेनी है। तो देखिए, हमारी कुर्ती का नीचे वाला पार्ट रहेगा। ऐसे हमने तीस तीस इंच के दो पार्ट कट कर लिए हैं। देखिए, ये हमारी चोली रहेगी पंद्रह इंच की और ये जो नीचे वाला पार्ट है ये तीस इंच है। ये सीधा है, दोनों साइड किनारी है। इसमें कुछ नहीं करना, आपने सीधा कपड़ा cutting कर लेना है। अब हम स्लीव की cutting करेंगे। स्लीव हमारी चौदह इंच की रेडी रहेगी तो मैंने पंद्रह इंच पर निशान लगाया है। यहाँ से तीन इंच डाउन देकर यहाँ से हम छः इंच पर निशान लगा रहे हैं क्योंकि मोहरी हमारी पाँच इंच है। ऐसे ही हमने जैसे सिंपल स्लीव को कट करते हैं ठीक वैसे ही हमने स्लीव की cutting की है।
तो देखिए अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले हम दोनों साइड में लेस लगा लेंगे और इस साइड भी ऐसे ही लेस लगा देंगे। हमने दोनों पार्ट पर ऐसे ही दोनों साइड लेस लगा लेनी है। तो देखिए इसमें कपड़े को फोल्ड करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि दोनों साइड किनारी है। इस पर ऐसे सीधे ही हम लेस लगा देंगे। ऐसे एक्स्ट्रा लेस को कटिंग करके फिर हमें उसी साइड से सिलाई लगानी है। ऐसे नहीं करना कि नीचे की साइड से वापस ऊपर की साइड आए तो लेस में उरेब आ सकती है। आपको ऊपर से ही लगाते हुए फिर नीचे आना है। तो देखिए ऐसे ही हमने दोनों पार्ट पर लगा लेनी है, दोनों साइड से। मैंने दूसरे पार्ट पर भी लगा ली है। अब इसके ऊपर हम चुन्नटें डालेंगे। मशीन की सबसे मोटी वाली चाल करके जब हम सिलाई लगाएंगे तो इस प्रकार की चुन्नटें पड़ती जाएंगी। चाहे तो आप वैसे भी डाल सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है आपको कैसी अच्छी लगती है। ऐसे हमने दोनों पार्ट पर सिलाई लगा ली है और ये चुन्नटें डल गई है। अब एक धागे को पकड़कर हम इसे छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो जो हमारी फिटिंग की साइज़ का है उस साइज़ का मैंने इसे कर लिया है। देखिए दोनों पार्ट को ऐसे ही कर लेना है और फिर देखिए जहाँ से हमारी फिटिंग स्टार्ट होती है बिल्कुल वहीं से हमने सिलाई लगानी शुरू करनी है, क्योंकि बाद में हम इसे लूज टाइट नहीं कर सकते। तो इसे जब हम इसके साथ अटैच करेंगे उससे पहले ही हमने अपनी फिटिंग वाला निशान अच्छे से लगा लेना है और वहीं से स्टार्ट करनी है ये चोली जोड़नी। देखिए चुनटों को अच्छे से एडजस्ट करते जाना है और सिलाई लगानी है। तो देखिए हमने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगने के बाद ये ऐसा दिखाई देगा। देखिए दोनों साइड से अच्छे से सिलाई लगा दी है। ऐसे ही हमने दूसरे पार्ट पर भी सिलाई लगा दी है। हमने दोनों पार्ट रेडी कर लिए हैं।
और अब नीचे से हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये आप पर डिपेंड करता है आपको कितना चौड़ा या भीड़ा फोल्ड करना है। अब मैंने दोनों सिंपल राउंड नेक रेडी करके दोनों पार्ट को जोड़ लिया है। ये आप नॉर्मल कुर्ती में करते हो, ठीक वैसे ही करना है, ताकि वीडियो लंबी नहीं हो जाए, इसलिए मैंने स्वयं ही इसे बना लिया। अब हम जो फिटिंग वाला निशान है उसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे और देखिए ये सिलाई कैसे लगानी है। ऐसे दोनों पार्टों को इक्वल रखना है और दो बार पक्के से सिलाई लगाकर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है, ताकि वो कपड़ा यहाँ से दिखे नहीं। देखिए सिलाई लगने के बाद ऐसा दिखाई देगा। ऐसे ही हम दूसरी साइड सिलाई लगाएंगे। ऐसे अच्छे से पक्का करके जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको ऐसे फोल्ड करके एक बार सिलाई इसके ऊपर से भी लगा देंगे, ताकि ये जब हम डालें तो साइड से दिखाई नहीं दे। देखिए काफ़ी सुंदर सी बन के रेडी हुई है। ये हमारी स्लीव है, नॉर्मल स्लीव की तरह ही है। अब इसको हम कुर्ती के साथ अटैच कर लेंगे। फ्रेंड्स, इन छोटे छोटे पार्ट को मैंने मिस कर दिया। ये नेक बनाना, स्लीव पर लेस लगाना, ये नॉर्मल बात है, हर किसी को आती है। तो वीडियो लंबी हो जाती, इसलिए मैंने इनको नहीं दिखाया। अब हम इसमें दो चार चुनटे डालेंगे ऊपर। बस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था, ऐसे ही सिंपल स्लीव की तरह ही स्लीव है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लें, ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई नई वीडियो लाते रहते हैं। यदि आपको स्पेशल किसी चीज़ की वीडियो देखनी है तो हमें कमेंट करके बता दें। तो देखिए ऐसे हमारी कुर्ती रेडी हो रेडी हो गई है। काफ़ी सुंदर कुर्ती बन के रेडी हुई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आजकल ये बहुत ट्रेंड में है। देखिए पहनने के बाद ये ऐसी लगेगी। तो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।